Shahrukh, जब हम ज़ाहिर है सहाफ़ी है होने की हैसियत से हम सियासतदानों से बात करते हैं, ब्यूरोक्रेट से, हिस्टोरियन से, सबका इस पे बड़ा अलग तज्जिया होता है कि India Pakistan, क्योंकि आपने जिक्र किया तो वो रेलेवेंट है, इसलिए मैं सवाल कर रहा हूँ कि हम लोग एक बतन से फूटे, ज़ाहिर है पॉपुलेशन अलग थी, एजुकेशन लेवल कुछ अलग थे, लेकिन मौका दोनों को उतना सिग्निफिकेंट एक जैसा नहीं मिला। वहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट्स थी कुछ पहले, मैं फिजिकल की बात कर रहा हूँ, इंफ्रास्ट्रक्चर था, हमारे पास नहीं था, लेकिन अपॉर्चुनिटी हमारे पास फिर भी थी टू टू बिगिन। आपको क्या लगता है, क्या कीमियाई फर्क था दोनों कौमों में कि वो बीच में बैंकरप्ट होते होते, बल्कि एक बार हो भी गए थे, उसके बाद दे दे अपशूट, और हम अब तक वही एक चरखा है जो चलाए जा रहे हैं?
उसकी Abbas, I am recently doing a lot of research on Indian miracle, economic miracle. Okay, मैं तो इसको मिरेकल ही कहूंगा, the way they have grown in the past thirty years. देखिए, पहली चीज ये कि हम दोनों चौदह और पंद्रह अगस्त सैंतालीस में आजाद हुए। किसी भी मुल्क, किसी भी सिस्टम, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए एक मैनुअल चाहिए होता है कि ये सिस्टम है, ये ऑर्गेनाइजेशन है, ये कंपनी है, ये चलेगा कैसे, इसका मैनुअल क्या है, इसका फ्रेमवर्क क्या है। और मुल्क की सूरत में इसका फ्रेमवर्क होता है आईन, जिसको Constitution कहते हैं। उन्होंने तीन साल के अंदर अपनी मुल्क को डायरेक्शन दे दी। नाइनटीन फिफ्टी में India का Constitution बना। एंड वो कहते हैं ना कि जब आपको सिरा मिल जाता है ना, एक गांठ है उसका, जब आपको सिरा मिल जाए तो फिर वो अनटैंगल हो जाती है। तो उनको वो सिरा मिल गया Constitution की शक्ल में। हमारे वो कुछ फरसूदा किस्म के Constitution बने, लेकिन रियल Constitution तब बना जब हमारा आधा मुल्क, आधे से ज्यादा मुल्क in terms of population, sixty five percent population was in East Pakistan. आधे से ज्यादा मुल्क जब हमारे से टूट गया तब हमें ख्याल आया कि भाई आईन भी कुछ होता है। So it took us twenty five years to make our Constitution. So पहली ब्रेक तो यहीं पे लग गई, पहला गैप पच्चीस साल का गैप यहीं पर आ गया। अब आते हैं दूसरी बात पे। Nehru साहब और जो India के बड़े बड़े स्टॉलवर्ट्स थे उस जमाने में, वल्लभ भाई पटेल and all of these people, specially Nehru को मैं एट्रीब्यूट करता हूँ, उसने नाइनटीन फिफ्टीज में India में यूनिवर्सिटीज की बुनियाद रखी, I I Ts of the world and all of these technology institutes. In institutes को नर्चर होने में, मैच्योर होने में बीस से तीस साल लगे। ये इंस्टीट्यूट्स उस लेवल पे पहुंचे और नाइंटीज़ की दहाई में, एटीज़ की दहाई में फाइनली इन इंस्टीट्यूट्स ने वो ग्लोबल इंजीनियर्स पैदा करने शुरू किए जिन्होंने इवेंचुअली जाके सिलिकॉन वैली को सपोर्ट किया। यही वजह है, ये कोई ये कोई बहुक्म इलाही ये चीज नहीं हो जाती कि आप, आप बस सोचो और वो हो जाता है। उसके पीछे years and years of efforts होती हैं। तो उन्होंने decades and decades and decades after efforts की हैं, तब जाके सुंदर पिचाई पैदा हुआ है, तब जाके सत्या नडेला पैदा हुआ है, तब जाके इंदिरा नूयी पैदा हुई है, राइट। तब जाके उनका जो बाकी सीईओज हैं, एडोबी का सीईओ भी वो है। अभी नील मोहन, मुझे यूट्यूब से लेटर आया हेड ऑफ यूट्यूब का, and I was startled to see it was a letter from Neal Mohan, he happens to be an Indian.
सो हर बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी का जो सीईओ है वो इंडियन है। This is not by fluke, this is not by luck, this is programmed, this is well thought out. इसके पीछे एक लॉजिक है, इसके पीछे एक मंतक है, इसके पीछे एक, एक वर्किंग है, इसके पीछे एक ऑपरेशंस है। सो हमने यहाँ पे यूनिवर्सिटीज बनाई नहीं, जो बनाई उनमें जो क्वालिटी ऑफ प्रोफेसर्स थे वो इतने अच्छे नहीं थे, फैकल्टी इतनी अच्छी नहीं थी, रिसर्च के पैसे नहीं थे। तो एक India का Constitution, एक India की pursuit of excellence in terms of education. Number three, they invested in their middle class. India की मिडिल, हालांकि India में अभी भी गुर्बत है, ऐसा नहीं है कि वहां पे there is all hunky dory, वहां पे भी अभी भी बहुत गुर्बत है, लेकिन जो मिडिल क्लास है उसने मुल्क को उठा दिया। उसने मुल्क को इस वक्त Pakistan, I think it's the fifth largest economy in the world and going to be the third largest economy in the world.
hmm
So middle class के ऊपर जो उन्होंने इन्वेस्ट किया, उन्होंने India को उठा दिया। चौथी बात Abbas, कि एक बुक है Why Nations Fail, very very famous book.
hmm
उस बुक का जो थीसिस है वो ये है कि मुल्क तब ग्रो करते हैं जब उनके इंस्टीट्यूशंस तगड़े होते हैं। और उसने वही एग्जैक्टली बात की Abbas, which you said, कि हम लोगों का स्टार्ट वहीं से हुआ, लेकिन एक कहाँ चला गया और दूसरा कहाँ चला गया। अच्छा, उस बुक में वाई नेशंस फेल में भी ये एब्सोल्युटली यही थ्योरी है कि मुल्कों अक्सर नेबर्स की जिंदगी में एक टिपिंग पॉइंट आता है जहां पर वो डिसीजन लेते हैं कि उन्होंने ऊपर जाना है या नीचे जाना है। Pakistan और India के भी जिंदगी में, तारीख में, History में वो टिपिंग पॉइंट आया वेयर we decided कि हमें कहाँ जाना है और India ने कहाँ जाना है। तो उन्होंने इंस्टीट्यूशंस बनाए, उन्होंने अपनी जुडिशरी को तगड़ा किया, उन्होंने अपने लेजिस्लेचर को तगड़ा किया, उन्होंने अपने एजुकेशन सिस्टम को तगड़ा किया, उन्होंने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को तगड़ा किया। Just look at how many dams, thousands of dams they have made since 1947. और मैं जब से पैदा हुआ हूं, हम लोग काला बाग डैम के ऊपर डिस्कोर्स करते जा रहे हैं, अभी तक नेशनल कंसेंसस नहीं हो पाया कि भाई काला बाग डैम बनाना है या नहीं बनाना। This is the state of our intellectual, ये है हमारी इंटेलेक्चुअल थॉट प्रोसेस। हमारे जो मुल्क के जो बड़े कंसिडर किए जाते हैं, जो थॉट लीडर्स कंसिडर किए जाते हैं, जो हुज एंड हुज कंसिडर किए जाते हैं, उनका लीडरशिप का लेवल ये है कि वो आज तक इसके ऊपर कंसेंसस नहीं कर सके कि डैम बनाने हैं या नहीं। यहाँ पे referring to what you said, India का 1991 में शायद इतना बुरा हाल नहीं था जितना अब हमारा है इस वक्त, लेकिन इससे मिलता जुलता था।
हम्म।
बट इसका जो आर्किटेक्ट है ना, इसका जो रियल आर्किटेक्ट है वो है मनमोहन सिंह। He was leading the finance.
जब वो finance, just adding, I am so sorry, जब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे।
Yes, he was he was the finance minister. And उन्होंने भी आईएमएफ ने कहा कि भाई बॉल्स टू द वॉल्स है, अब आपने डिसीजन लेने हैं कि नहीं, आपने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है कि नहीं। उन्होंने अपनी इकोनॉमी को खोला, लिबरलाइज किया, और आज 30 साल के बाद देख लें, the fruits are coming up and they will continue to excel. They will continue because excel excellence doesn't doesn't know, is ignorant towards what your belief system is.
हमारे में एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है कि हम दुनिया में सबसे अजीम है, हालांकि ऐसा नहीं है। अजीम वो लोग बनते हैं जिनके लीडर थॉमस जेफरसन और बेंजामिन फ्रैंकलिन और अब्राहम लिंकन जैसे होते हैं। अजीम वो ही लोग बनते हैं जिनके लीडर ली कुआन यू जैसे होते हैं। अजीम वो बनते हैं जिनके महातीर मोहम्मद जैसे लीडर होते हैं और वो फिर कौम साजी करते हैं, इंसान साजी करते हैं। हम लोग अपने ही अपने दिमाग के अंदर ही हम लोग सब कुछ हैं। और यही रीजन है कि मैंने ये पूरा प्लेटफॉर्म शुरू किया कि अब कौम को सिखाया जाए कि यार इंपॉर्टेंस क्या है नॉलेज की, विजडम की, लर्निंग की, किताबों की, क्योंकि इन किताबों के इल्म के जरिए ही वेस्ट ने ग्रो किया है और हर मुल्क ग्रो कर रहा है इन्हीं इन्हीं की पावर के ऊपर। And that's what I believe, that's what the major difference is between the two two nations.
Shahrukh, आपने इसमें दो तीन पॉइंट्स क्या मैं चाहता हूँ कि इन्हें बहुत मुख्तसर हम टच कर सकें कि आपने कहा Constitution, ये ज़ाहिर है एक सहाफ़ी होने की हैसियत से या ऐसे काम करने की हैसियत से, और आपको भी, आपसे भी हम सीखते हैं, हमें पता चलता है कि Constitution चाहे वो रिटन हो या ओरल, उसकी कितनी अहमियत है, वो क्या क्या आपके पास देता है।
Ji
लेकिन आज भी जब हम रिपोर्ट करने बाहर जाते हैं तो आधे लोग हमें कहते हैं, वही मुशर्रफ साहब का जुमला या ज़ियाउल हक साहब का जुमला, कागज़ का टुकड़ा उठा के फेंक दो कि क्या औकात है इसकी।
yes.
अगर आप बहुत मुख्तसर समझा सकें कि एक written document जो शायद लाइब्रेरी में पड़ा है, हमने कभी खोल के भी नहीं देखा, उसका सिर्फ मौजूद होना क्यों अहम है और कितना अहम है?
<laughs> Ji Yeah, I, I'll do a I'll do a historical referencing of this thing. देखिए, मैंने ये एक थोड़ा सा एनालिसिस रन किया कि ये जो मुसलमान है, what actually went wrong with them, हमारे साथ हुआ क्या, वो क्या मौका था कि we actually came down. हालांकि we were golden ages जो है इस्लाम की 8 till the 13th century, we were right there at the top, top Muslim scholars, scientists and doctors and you name it. उस जमाने में बगदाद में हाउस ऑफ विजडम था हमारे पास and all of that. So one of the many reasons, out of the many reasons, एक बहुत बड़ी रीजन ये है, and this is very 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 important for the audience to understand. जब इंसान कोई नॉलेज लेता है ना, तो वो दो तरह की नॉलेज होती है। एक नॉलेज जो आप शेयर करते हैं, एक होती है टैसेट नॉलेज। टैसेट नॉलेज ऐसी होती है जो आप अपने जहन में ही रखते हो और उसी नॉलेज के साथ आप इस दुनिया से चले जाते हो, आप मर जाते हो। The problem with Muslims was they were very smart, they were very intelligent, but the problem was कि नॉलेज टैसेट थी, उस उस टैसेट नॉलेज को शेयर नहीं किया गया। जब गुटनबर्ग में 1445 में इन द 15th century Gutenberg press ईजाद हुई तो हमने कहा ये गैर शरई है, हमने इसको फॉलो नहीं करना। 250 साल तक हमने प्रिंटिंग प्रेस का इस्तेमाल नहीं किया। जब आपने प्रिंटिंग का इस्तेमाल नहीं किया तो इसका मतलब यह है कि आपकी जो नॉलेज है वो डिसेमिनेट नहीं हुई। जो स्कॉलर्स थे, जो लीडर्स थे, जो इंटेलेक्चुअल्स थे, वो उसी नॉलेज के साथ आए और उसी नॉलेज के साथ चले गए इस दुनिया से। यूरोप ने अपना पाथ चेंज किया, हालांकि चर्च का वहां पे भरपूर तरीके से गलबा था। वन थर्ड जो यूरोप की जमीन थी उसके ऊपर चर्च का गलबा था, वो औरतों को मरवा दिया करते थे कि भाई ये विच विच क्राफ्ट करती है। कोपरनिकस को परसिक्यूट किया, गैलीलियो गैलीली साहब को हाउस अरेस्ट किया, जो साइंटिस्ट थे जो चर्च की पावर को चैलेंज करते थे उनको परसिक्यूट करते थे, उनको पनिश करते थे। बट रेफॉर्मेशन के बाद जो एनलाइटनमेंट मूवमेंट आई वहां पे, रेनेसांस एनलाइटनमेंट मूवमेंट, उसमें उन्होंने कहा कि यार ये ये जो कायनात है ना, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो इंसान है। सब चीजें इंसान से लिंक्ड है। तो हमारी जो फ्यूचर पॉलिसीज होंगी, चाहे वो आईन की शक्ल में हो, चाहे वो कोड ऑफ कंडक्ट की शक्ल में हो, चाहे वो रूल्स, लॉज एंड रेगुलेशंस की शक्ल में हो, वो उसका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है ना, उसका जो पिवटल पॉइंट है, उसका जो पिवट है, वो इंसान ही होगा। तो उन्होंने हर पॉलिसी बनानी शुरू की इंसानियत को सामने रख के। और फिर आप देखें यूरोप, हालांकि they went through World War One, World War Two, लेकिन सिक्सटीन, सेवनटीन, सेवनटीन सेंचुरी के एंड तक जब हंड्रेड ईयर वॉर खत्म हुई तो उन्होंने डिसीजन ले लिया था कि यार जो मजहब है वो आपका पर्सनल अफेयर है, उसका स्टेटहुड से कोई ताल्लुक नहीं है। स्टेटहुड का ताल्लुक होगा इंसान से। और यही ह्यूमनिज्म की मूवमेंट थी कि भाई इंसान के लिए जो सही होगा वही हम लोग आगे लेके जाएंगे। और यही वो दौर था जब इमैनुअल कांट जैसे टॉप फिलोसोफर्स पैदा हुए, जो एक ही शहर में पैदा हुआ, कॉनिग्सबर्ग में, आ, वहीं पे रहा, वहीं पे पढ़ा, वहीं पे मर गया, लेकिन क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन और अपनी किताबों के जरिए ऐसा काम कर गया जो आज आज से हजारों साल बाद भी याद रखा जाएगा। So what I see is, Abbas, coming back to your question of constitution, कहने को तो वो एक आईन है, वो एक किताब है, आप उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन उस किताब की जो सैंक्टिटी है, वो सैंक्टिटी ये कहती है कि एक इंडिविजुअल Abbas के दरमियान, Pakistan की रियासत के दरमियान, शाहरुख के दरमियान एक अनरिटन मुआहदा है जिसको सोशल कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये डिफाइन करता है कि रियासत मेरे लिए क्या करेगी मेरी जिंदगी में, मुझे क्या एजुकेशन देगी, मुझे हेल्थ सर्विसेज देगी जब मैं बीमार हो जाऊंगा, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो क्या मुझे मुलाजमत के मौके देगी, जब मेरे बच्चे बड़े छोटे होंगे तो क्या उनको एजुकेशन देगी, उनको स्कूलिंग देगी, मुझे सिक्योरिटी देगी, मुझे मेंटल पीस देगी। ये एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है जो उस आईन के अंदर ही लिखा होता है। जब आप कहते हैं ना कि ये आईन एक किताब है, इसको उठा के बाहर फेंक दो, आप उस आईन को तो कुछ नहीं होता। वो एक्चुअली आप ये कह रहे होते हैं कि जो सिटीजन्स के राइट्स हैं दे आर एब्सोल्युटली मीनिंगलेस, इस मुल्क में सिटीजन्स की कोई वैल्यू नहीं है, उनको उठा के बाहर फेंक दो, आई डोंट केयर, क्योंकि वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट उसी आईन के अंदर मौजूद होता है। तो चाहे आप उसको खोल के देखें या नहीं देखें, अमेरिका के जो फाउंडिंग फादर्स थे उन्होंने रिटन Constitution को इसीलिए किया कि हमारे मुल्क की बुनियादें पहले दिन से सॉलिड रखी जाए।
और वही बुनियादें, वही आईन जो है, आप दुनिया के किसी भी मुल्क को उठा के देख लें, चाहे आईन रिटन है या नहीं, बट उनके जो अगेन वो जो इंटेलेक्चुअल थॉट लीडर्स हैं ना, जो मुल्क को उठाते हैं, वहां पे situation is very very clear. उन मुल्कों की जो एस्टेब्लिशमेंट है, वहां की एस्टेब्लिशमेंट को, I am not saying to the military establishment, हर मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट होती है हर तरह की, उसके ऊपर फिर कभी बात करेंगे, बट उन मुल्कों की एस्टेब्लिशमेंट को पता है कि यार जो हमारे मुल्क के मोटे मोटे जो पॉइंट्स हैं ना, they will always stay intact.
hmm, hmm.
Citizens के राइट्स ले लें, इमिग्रेंट के राइट्स ले लें, मुल्क को चलाना कैसे है, मुल्क की डायरेक्शन क्या है, मुल्क की फॉरेन पॉलिसी क्या है, डिफेंस पॉलिसी क्या है, वहां पे उन सब लोगों का कंसेंसस है। The problem with our country unfortunately is we have no plan, there is absolutely no plan. हम लोग एडहॉक बेसिस पे काम कर रहे हैं और एडहॉक बेसिस पे ही चलते चले जा रहे हैं।
शाहरुख, मुझे ये नहीं अंदाजा, अगर आप डॉक्टर इश्तियाक अहमद को जानते हो, हिस्टोरियन है स्वीडन में, अ, मैंने उनके काफ़ी इंटरव्यूज किए, तो हमने का, वो हमारा काफ़ी अच्छा रिलेशन है, तो we came to a lot of conclusions.
ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स
मैं चाहता हूँ कि क्योंकि आपने वो बात की वो कुछ आपके सामने रख सकूँ, लेकिन उससे पहले एक बहुत डायरेक्ट सवाल, अगर आप उसका जवाब देना चाहें ना देना चाहें, आपके जो आपने जो अपने सवाल की बुनियाद उठाई और आपने मुसलमानों और गोल्डन एज और सबका जिक्र किया, और ये भी कि मज़हब फिर एक पर्सनल मैटर है, पब्लिक मैटर नहीं है, स्टेट अफेयर से उसका ताल्लुक नहीं है, डू यू थिंक इधर हमारे कॉन्टेक्स्ट में मज़हब इस्लाम इज the problem, उसका इंटरप्रिटेशन इज द प्रॉब्लम, या उसका political use is the problem?
जी। So, uh, Abbas, इस सवाल को ना थोड़ा ब्रेकअप करना पड़ेगा, ये बड़ा, बहुत बड़ा सवाल है, इसको सही समझाना और समझना बहुत जरूरी है। देखें, let me break it down first in the context of Pakistan. Pakistan का वजूद क्यों हुआ, we need to understand that. हर चीज के पीछे, हर फिनोमेना के पीछे, हर मुल्क के पीछे एक फलसफा होता है, एक बेसलाइन थ्योरी होती है, एक बेसलाइन आइडिया होता है, एक बेसलाइन फिलोसफी होती है। Pakistan का जो वजूद हुआ था वो आया था, या the main theory which back the creation of Pakistan was two nation theory. ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा कंसाइज करके बयान कर रहा हूँ, I am being very succinct. इस मौजू को खोलें तो बहुत आपको तीन चार पॉडकास्ट करनी पड़ेगी। So two nation theory was the basis of Pakistan. ठीक है, वो ये रहा था। डॉक्टर इश्तियाक की बात वे आपने जिक्र किया, मैं आजकल उनकी किताब Jinnah को बड़ा ही रिगरसली पढ़ रहा हूँ। So Muslims and Hindus were living together, चाहे वो हार्मनी में रह रहे थे या जैसे भी रह रहे थे, for thousands of years, but finally with British East, East India coming, uh, East India Company coming, coming in, and then British Empire establishing their rule in, in the subcontinent. Finally, हमें जो एक एंकर मिला वो Two Nation Theory की शक्ल में मिला। अब Two Nation Theory क्या है? Two Nation Theory ये है कि हिंदू और मुसलमान अलग अलग कौमें हैं, सिंपल। इनके इंटरेस्ट अलहदा हैं, इनके कल्चर्स अलहदा हैं, इनका ज़बानें अलहदा हैं, इनका मज़हब अलहदा है। तो आपने यहीं पे डिवाइड कर दिया।
ठीक है, कौम को। So Hindus are different and Muslims are different. Whether that was correct or not, we can have another debate or another question on this, but I'm just telling you the reality, what happened. Two Nation Theory हुई, Indian National Congress ने इंडिपेंडेंट India के लिए स्ट्रगल करनी शुरू की, कायदे आजम ने, मुस्लिम लीग ने इंडिपेंडेंट Pakistan के लिए स्ट्रगल करना शुरू की। By the way, Quaid Azam in the initial years was the biggest advocate of Hindu Muslim unity. वो तो इंडियन नेशनलिस्ट थे। Quaid Azam was the biggest Indian nationalist. He never wanted initially to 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 have Pakistan. लेकिन जैसे जैसे इंसान इवॉल्व होता जाता है, वो उसकी थॉट प्रोसेस बड़ा होता जाता है, वो मेच्योर होता जाता है। So finally when we decided कि Two Nation Theory की बेसिस पे मुल्क को अलहदा करना है, तो हमने अलहदा तो कर लिया, लेकिन उसके बाद उस मुल्क का करना क्या है ये हमें नहीं पता था। इसमें सवाल एक बड़ा इंपॉर्टेंट है कि क्या हमें एक मुसलमान मुल्क चाहिए था या मुसलमानों के लिए मुल्क चाहिए था? इस सवाल का जवाब भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। Do you wanted a Muslim country or do you wanted a country for the Muslims where they can live? अब आते हैं नजरिए Pakistan के, जो Pakistan के जो फोर फादर्स थे जिन्होंने बड़ा जबरदस्त काम किया। Pakistan का झंडा भी ये डिनोट करता है कि भाई आपका जो सफेद पोर्शन है that's for the minorities and the green is the symbol of Islam. अब ग्राउंड रियलिटी ये है कि we are a nation which is driven by religion. Okay, in the modern world मेरा ये थॉट प्रोसेस है कि जो स्टेटहुड है ना, जो स्टेट क्राफ्ट है, जो रियासत की मशीनरी है, it should be religion agnostic. उसका Religion से कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। इन द सेंस कि मैंने अगर किसी को मिनिस्टर लगाना है या मैंने अगर किसी को एसएचओ लगवाना है या मैंने किसी को ब्यूरोक्रेट बनाना है या मैंने किसी को प्रमोशन देनी है, तो वो उसका मजहब से कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। और इसी को सेकुलरिज्म कहते हैं। लोग सेकुलरिज्म को Pakistan में अगेन गलत समझा गया। सेकुलरिज्म को लोग समझते हैं लादीनियत है, ये दीन को श... ये that's not secularism. Secularism ये है कि आपने स्टेटहुड, अपने रियासत की मशीनरी को चलाने के लिए आपने मजहब को उसके अंदर, you don't do not have to enter religion into it. So here's my perspective कि Pakistan में माय थॉट प्रोसेस is कि जब रियासत की जहां पर बात आती है ना, वहां पे आप मजहब की बेसिस पे डिसीजन ना लें। इन इन द सेंस कि ह्यूमन बीइंग्स के अंदर, इंसानों के अंदर इक्वालिटी को बरकरार रखने के लिए मजहब should not be the criteria. अगर कोई मुझसे ज्यादा इंटेलिजेंट है, अगर वो हिंदू है, क्रिश्चियन है या उसका किसी भी फेथ से ताल्लुक है, वो that should not matter. His contribution to the nation should matter, his his excellence in that field should matter, his expertise, his speciality in that field should matter, और उसी की बेसिस पे हमें डिसीजन लेना चाहिए।
अब आते हैं कि what's the role of Islam in this. देखें, Islam as a philosophy is is a brilliant philosophy, और उसके जब आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखते हैं तो आपको अंदाजा होता है कि किस, और दुनिया के बड़े बड़े जो नॉन मुस्लिम स्टॉलवर्ट्स हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, माइकल हार्ट ने भी लिखा है और बहुत सारे स्कॉलर्स ने लिखा है कि किस तरीके से उन्होंने मिलिट्री मिलिटरीली भी कामयाबी हासिल की और Religion को भी प्रोपेगेट किया। तो जो इस्लामिक फिलोसफी है ना, असल में उसकी समझ हम लोगों को एज एज अ नेशन हम लोग उसको समझ ही नहीं पाए, उसके एसेंस को। हम लोग लग गए रिचुअलिज्म पे, हम लोग लग गए सिंबॉलिक चीजों पे, हालांकि जो उसकी इन डेप्थ, जो उसका जो उसकी नींव है, उसकी जो फाउंडेशन है, उसका जो एसेंस है, उसका जो उसकी जो खूबसूरती है उस फिलोसफी की, वो हम लोगों को इंटरनलाइज नहीं कर पाए। लिहाजा वो जो ग्रेट फलसफा है कि आपने किस तरीके से अपनी जिंदगी को कंडक्ट करना है, आपने किस तरीके से अपनी खुदी को एनलार्ज करना है, आपने किस तरीके से as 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 a citizen काम करना है, वो हम लोग भूल गए और हम लोग रिचुअलिज्म और मजहबियत की तरफ पड़ गए। जो दीन की ट्रू अंडरस्टैंडिंग थी वो हम लोग नहीं हासिल कर पाए। तो जब मैंने ये पढ़ा इकबाल साहब को स्पेशली, जो उनकी किताब है reconstruction of religious thought in Islam, उसके बारे में बहुत जिक्र करता हूँ, उस किताब को पढ़ के और और सैयद अमीर अली को मैंने पढ़ा और बहुत सारे इस्लामिक स्कॉलर्स को पढ़ा, अलामा मशरकी को पढ़ा, इमाम गजाली को पढ़ा और जो पुराने इस्लामिक के इस्लामिक स्कॉलर्स थे, थॉट लीडर्स थे, उनको पढ़ा। तो मुझे you know what my conclusion is Abbas, कि जो इस्लाम था चौदह सौ साल पहले हमारा, तो वो इस्लाम है ही नहीं अभी। ये जो मॉडर्न वर्जन ऑफ इस्लाम है, जो अलग अलग ब्रांड ऑफ इस्लाम हम लोग फॉलो कर रहे हैं अलग अलग पगड़ियों के साथ, उसका तो इससे दीन इस्लाम से जो पुराना दीन था उससे कोई ताल्लुक नहीं है। अब जब हम पुराने दीन की बात करते हैं ना, तो इस्लाम की खूबसूरती ये है कि वो कभी भी पुराना नहीं होता, वो हमेशा अपने अपने जो जो अहद है, जो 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 आपका दौर चल रहा है, जो आपको एरा चल रहा है, वो उसके साथ हम आहंग होता है। It's in harmony with the modern trends and that's what the concept of इज्तिहाद is. तो जब सोच तकलीदी हो जाए ना इज्तिहादी की बजाय, तो फिर उसका नतीजा वही होता है जो आज हमारे यहाँ हो रहा है। हम लोगों ने विजडम को यूज करना छोड़ दिया, हमने कलेक्टिव विजडम को यूज करना छोड़ दिया, हमने अपने इंटेलेक्ट का इस्तेमाल खत्म कर दिया, हमने अपनी सोच को सरेंडर कर दिया, राइट। मैं आपको जरा एक चीज दिखाता हूं, मैं अभी सुबह ही उसको सुबह ही उसको पढ़ रहा था।
जी जी प्लीज।
This is very very important, I want to relate it to this thing, I hope I can find that.
Abbas, सूरह राद वर्स नंबर थ्री,
हम्म।
और वही है जिसने जमीन को फैलाया और इसमें लंगर और नहरें बनाई और जमीन में हर किस्म के फल दो दो तरह के बनाए, रात से दिन को छुपा लेता है, बेशक इसमें निशानी है ध्यान करने वालों के लिए। नंबर वन। सूरह जासिया चैप्टर नंबर 45 है, वर्स नंबर 13 है, और तुम्हारे लिए काम में लगाए जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में अपने हुक्म से, बेशक इसमें निशानियां हैं सोचने वालों के लिए। वन लास्ट, सूरह रोम जो कुरान मजीद का चैप्टर नंबर 30 है, वर्स नंबर 22 है, और इसकी निशानियां और इसकी निशानियों से है आसमानों और जमीन की पैदाइश और तुम्हारी जबानों और रंगतों का इख्तिलाफ, बेशक इसमें निशानियां हैं जानने वालों के लिए। मैंने आपको तीन वर्सेस कोट किए, इन तीनों में है सोचो, जानो, रिफ्लेक्ट करो, ऑब्जर्व करो, एक्सपीरियंस करो, जहन लगाओ, अपने अपने लॉजिक रैशनैलिटी का इस्तेमाल करो। तो जब खुदा कह रहा है अपनी किताब के अंदर कि भाई अब आपको जो रीजनिंग दी है, आपको जो मैंने आंखें दी हैं, आपको जो कान दिए हैं, आपको नाक दी है, आपको पांच सेंसेस दिए हैं और सबसे बड़ी आपको दिमाग दिया है, वो दिमाग इसलिए नहीं दिया कि आप हर चीज को मनो अन तस्लीम कर लो। Doubt is the first step towards wisdom. Start doubting things, start questioning. So मेरी जो जिंदगी का एक बहुत बड़ा कंक्लूजन है ना कि जिंदगी में सवालों की ज्यादा अहमियत है जवाबात से। सो, सवाल अगर आप उठाना शुरू करेंगे, अगर यही मुसलमान आज सवाल उठाना शुरू करें, अपने जहन को इस्तेमाल करना शुरू करें, तो we can be a progressive Islamic country. लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है ना, वो इन द मॉडर्न वर्ल्ड, एक तो years and years of evolution के बाद वो इतना इतना वो मलबा इकट्ठा हो गया है ऑन ईदर साइड कि जहनों को क्लियर करना बड़ा मुश्किल है। हर जगह नफरतें हैं, हेट्रेड है, प्रेजुडिस है, डिस्क्रिमिनेशन है। So my my perspective on this is Abbas के मॉडर्न सोच, प्रोग्रेसिव सोच, progressive mindset, rationality of thought, अकल का इस्तेमाल, लॉजिक का इस्तेमाल दीन इस्लाम के अंदर इंटरनलाइज है। और अगर हम इसको यूज करना शुरू कर देंगे तो हम लोग खुद ब खुद अच्छे हो जाएंगे। इसमें एक डिस्क्लेमर दे दूं कि अगर मैं दीन इस्लाम की बड़ाई कर रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि बाकी मजाहिब हमारे मुकाबले में नहीं है या वो हमसे नीचे हैं। ये भी सोच गलत है। I have read Hinduism as well, उनका जो कर्मा धर्मा और सनातनी धर्मा और उनका जो कॉन्सेप्ट है, स्पेशली हिंदुइज्म, तो वो तो कहते हैं it's not a religion, it's it's a lifestyle. So अगर मैं इस्लाम को प्रोपेगेट कर रहा हूं या अगर मैं मुसलमान हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि हिंदू सेकंड क्लास सिटीजन हो जाते हैं। हिंदू मजहब की अपनी इंपॉर्टेंस है, उनके लिए उनका मजहब बेहतरीन है, हमारे लिए हमारा मजहब बेहतरीन है, क्रिश्चियंस के लिए क्रिश्चियंस का, यहूदियों के लिए यहूदियों का मजहब बेहतरीन है। तो हमारे अंदर ये फाइट नहीं होनी चाहिए, ये debates, I find these very useless debates यार आप उससे ये बात कर रहे हो, उसके ऊपर अपनी, अपने जो पर्सपेक्टिव है, अपनी जो सोच है, उसको रीइंफोर्स कर रहे हो। The modern world can not work like this. आपने हर किसी के पॉइंट ऑफ व्यू, पर्सपेक्टिव को समझना है, उसको इज्जत देनी है, उसको एक्नॉलेज करना है। वो कहते हैं ना कि it is the mark of an educated mind to be able to entertain a thought without accepting it. Don't be in a sense of superiority कि भाई हम जो है सबसे बेहतरीन है। आप बेहतरीन हैं, हिंदुइज्म के, हिंदू के लिए हिंदू बेहतरीन है, अपनी शरीयत उसकी, उसकी शरीयत बेहतरीन है, क्रिश्चियन के लिए क्रिश्चियन की शरीयत बेहतरीन है, ज़ोरोस्ट्रियन के लिए ज़ोरोस्ट्रियन मजहब की शरीयत बेहतरीन है। आपने ये देखना है कि आप जो इस दुनिया में आए हो, आप करके क्या जा रहे हो। याद रखें कि किसी भी फलसफे का टेस्ट ये होता है कि जिस कौम के ऊपर या जिस सोसाइटी के ऊपर वो फलसफा नाजिल हुआ है उसके रिजल्ट्स क्या हैं। तो आज जो इस्लाम जिस तरीके का हमारे यहाँ फॉलो हो रहा है उसका नतीजा आपके सामने है। जाली दवाइयां, हार्ट में जो स्टंट डलता है ना पेशेंट की जिंदगी बचाने के लिए, वो जाली, जाली दूध, नेक्रोफीलिया, कब्र से निकाल के सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है Pakistan में, पीडोफीलिया, राइट, हरासमेंट ऑफ। कल मैं न्यूज पढ़ रहा था डॉन में कि पिछले छह महीने में लड़कों के साथ जिनसी ज्यादती ज्यादा हुई है बजाय औरतों के साथ। सो ये है, this is this is what we have given to to the society. So again, cutting the long story short, my perspective is very simple. Uh, and I often say this thing कि मैंने जितनी किताबें पढ़ी हैं ना, अक्सर लोग एथिज्म की तरफ चले जाते हैं। अगर मेरे से वन फोर्थ भी वो किताबें पढ़ लें ना, तो वो they start moving towards atheism. लेकिन I consider myself, and I don't want to be pompous when I say this, but I consider myself as a modern day Muslim, a practicing Muslim who is aligned with modern trends. अगर मैं इकबाल को पढ़ रहा हूं, अगर मैं किसी सूफिया को पढ़ रहा हूं, तो मेरे लिए इमैनुअल कांट भी इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए फ्रीडरिक नीचा से समझना भी इंपॉर्टेंट है। मेरे लिए वो, मैं उनको बिलिटल और डिमीन नहीं कर सकता। मैंने नीचा से भी सीखा, मैंने हेडेगर से भी सीखा, मैंने सार्टर से भी सीखा, मैंने सिमोन डी बोवार से भी सीखा, और मैंने बाकी जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं उनसे भी। That's how a Muslim should think. ये जो प्लूरलिस्टिक फिलोसफी है ना, this needs to be entrenched in our country. This is this is the way forward. आप वो जो रेडिकली और अपने आप को फंडामेंटलिज्म की तरफ लेके जाते हैं ना कि बस हम ही हम हैं। एक एक शेर है बड़ा खूबसूरत, I'll end this uh, this question, answer to this question through this, कि चमन में इख्तलात रंगो बू से बात बनती है, हम ही हम हैं तो क्या हम हैं, तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो।
सो अगर आपने ये गुलिस्तान बनाना है ना, एक मुल्क बनाना है, एक कौम बनानी है, मॉडर्न कौम, याद रखें अठारहवीं उन्नीसवीं बीसवीं सदी की नहीं, इक्कीसवीं सदी की अगर आपने एक प्रोग्रेसिव मुल्क बनाना है तो आपने इस चमन के अंदर तो एक दूसरे के पर्सपेक्टिव को समझ के आगे बढ़ना होगा। एब्सोल्यूटिज्म के ऊपर कुछ नहीं होगा। You can not say that you are the best. आपको दूसरों को भी रिस्पेक्ट देनी होगी और आपको दूसरों से सीख के आगे बढ़ना होगा और मॉडर्न दुनिया के साथ हाथ मिला के चलना होगा। That's how I respond to this question.
Shahrukh, क्योंकि ये मौजू नहीं है, वरना जो आपने स्टेट से मजहब के ताल्लुक की बात की और एक मजहब को दूसरे सुपीरियर होने की बात की, मैंने इस पे काफ़ी ज़्यादा गेस्ट पे इस पे हमने इस पॉइंट को बहुत डीकंस्ट्रक्ट किया है। वो चाहे परवेज़ हूद भाई हों, गामदी साहब हों, इंजीनियर मिर्ज़ा हों, तैमूर रहमान हो, इवन टीएलपी से भी लोग आए थे। तो मैं सिर्फ ऑडियंस के लिए इनका रेफरेंस दिया, कोई अगर स्पेसिफिकली इस पॉइंट को देखना चाहे और खोल कर तो वो देख सकते हैं। मैं चाह रहा था कि शाहरुख का ओपिनियन इस पर आ जाए। शाहरुख, बस ये जो आपने जो बात की थी उसी को आगे बढ़ाते हुए आखिरी सवाल पर आपकी ज़िंदगी पर वापस आएंगे, because मौजू वो है। आपने जहाँ Constitution की बात की थी वहाँ भी, और जहाँ पे आप ओवरऑल आइडिया की बात करते हैं, आगे बढ़ने की बात करते हैं वहाँ भी, जब हम Jinnah साहब को देखते हैं, और correct me if I am wrong, उनकी ज़िंदगी में उन्होंने कोई ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं लिखा कि जो हमें कम अज़ कम लीगल फ्रेमवर्क तो छोड़ो, लीगल पॉस्टुलेट दे पाता।
Never. He never wrote anything. Jinnah Sahab never wrote anything.
हाँ, उसके बाद हम आगे बढ़ें तो ये हम कह सकते हैं कि उन्हें लीज ऑफ लाइफ नहीं मिला, लेकिन उससे पहले भी उनकी कोई डॉक्यूमेंट हमें नहीं मिलती कि what he what he wanted. फिर उनकी वेग बातें हमें मिलती हैं, कहीं किसी चीज़ का रेफरेंस देना, कहीं किसी चीज़ का रेफरेंस देना। आगे फिर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो आई उसने भी हमारे साथ बहुत अच्छा या बहुत बुरा, दोनों स्फेयर्स पे लोग हैं।
<clears throat>
आपका इस पूरे बारे में क्या ओपिनियन है कि क्या हम इस पूरी तबाही की, because तबाही तो हमारे अंदर है ना, उसमें हम क्या उसको अनबायसली देखें, क्या हम उसका जिम्मेदार अपनी बुनियाद को कह सकते हैं कि जिस बुनियाद पर बने थे, या फिर जो साहब हमें लीड कर रहे थे इस सिचुएशन में, मोहम्मद अली Jinnah साहब, उन्होंने भी, मतलब उनका भी किरदार इस तरह नहीं है कि हम उनको बिल्कुल ऊपर देख के कह सकें कि नहीं इन्होंने अपना काम किया था और बाद के बाद में हम लोगों से गलती हुई है।
Hmm. Hmm.
वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे होगा ये कि आपके लाइक और कमेंट की वजह से यूट्यूब ये वीडियो ज़्यादा लोगों को रेकमेंड करेगी।